हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं One Word Substitution और ये जो प्रैक्टिस सीरीज है इसको आप एंजॉय कर रहे होंगे और साथ ही साथ आपकी जो वर्ड पावर है यानी जो आपकी One Word Substitution पावर है उसको ये बढ़ा रही होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं और आगे भी आज के लेक्चर में हम 50 जो वर्ड्स हैं उनको लेंगे। बात करते हैं पहले वर्ड की, क्या है फ्रेंड्स। देखिए, act of deceiving somebody in order to make money. किसी को डिसीव करना, धोखा देना किसी को in order to make money यानी पैसा कमाने के लिए। जब आप पैसा कमाने के लिए किसी को धोखा देते हैं तो डेफिनेटली आप क्या करते हैं, आप करते हैं fraud. Clear friends, copy pen लेकर आप बैठे होंगे I hope, और साथ साथ एक्सरसाइज को करते जा रहे होंगे। एक्ट ऑफ मर्सी किलिंग, एक मूवी भी आई थी मर्सी किलिंग को लेकर संजय लीला भंसाली की, और एक्टर थे उसमें ऋतिक रोशन, शायद गुजारिश मूवी का नाम था अगर मैं गलत ना हूँ तो। तो वो जो मूवी है क्या बताती है फ्रेंड्स, जो मर्सी किलिंग है कुछ देशों में लीगल है लेकिन हमारे यहाँ लीगल नहीं है। मर्सी किलिंग के लिए हमें राष्ट्रपति से अपील करनी होती है और ये मर्सी किलिंग कहलाती है euthanasia, E U T H A N A S I A. Spelling देखें, euthanasia, E U T H A N A S I A, euthanasia. Act of stealing in small quantities, small quantities में छोटी मात्रा में चोरी करने का जो एक्ट है वो क्या कहलाता है, उसको क्या कहते हैं हम friends, pilferage. P I L F E R A G E S, pilferages. Action that is likely to make people very angry, एक ऐसा एक्शन जिससे लोग क्या हो जाते हैं, एंग्री हो जाते हैं, बहुत जल्दी एंग्री हो जाते हैं। ऐसे एक्शन को क्या कहते हैं? डेफिनेटली आप कंफ्यूज होंगे इस क्वेश्चन को लेके। और ऐसा एक्शन कहलाता है friends inflammatory, I N F L A double M A T O R Y, inflammatory, यानी ऐसा एक्शन जो लोगों को एंग्री कर देता है। All the arts, beliefs and social institutions etcetera characteristics of our race. All the arts यानी एक रेस के, एक जाति के क्या आर्ट, बिलीफ्स और सोशल इंस्टीट्यूशंस वो क्या कहलाते हैं, यानी एक जो हम अगर जाति की कहें यानी ह्यूमन रेस की कहें, मानव जाति की कहें, तो उसके सभी कल्चरल काम, उसके बिलीफ्स यानी रिलीजियस हो गए और सोशल इंस्टीट्यूशंस हो गए, उन सबको नाम देते हैं हम सभ्यता। क्लियर? और English में उसको कहते हैं civilization, C I V I L I Z A T I O N, civilization.
Always ready to attack और क्वारल, हमेशा जो अटैक करने के लिए, झगड़ा करने के लिए तैयार रहता है, क्या कहलाते हैं ऐसे ऐसे व्यक्ति को? कहते हैं हम aggressive. A double G R E double S I V E, aggressive. Clear friends? और आगे बढ़ते हैं, amount of money demanded by kidnappers, यानी किडनैपर्स जो अमाउंट की डिमांड करते हैं उसको कहते हैं हम फिरौती, और English में कहा जाता है ransom, R A N S O M, ransom. ध्यान रखें इस सम में ई नहीं है, क्लियर? तो ransom. An abandoned child of unknown parents who is found by somebody. कई बार किसी अबंडन जो बच्चा त्याग दिया जाता है, कोई बच्चा जन्म लिया उसको इधर उधर पेरेंट्स क्या करते हैं, फेंक देते हैं, और उस बच्चे को कोई दूसरा क्या कर लेता है, पाल लेता है। तो ऐसे बच्चे को क्या कहते हैं हम? ऐसे बच्चे को कहते हैं foundling, F O U N D L I N G, foundling. Clear? और आगे है an act of misappropriation of money. जब पैसे को आप क्या करते हैं, मिस अप्रोप्रिएशन करते हैं, तो क्या कहते हैं पैसे के मिस अप्रोप्रिएशन को हम कहते हैं गबन। क्लियर? किसी पोस्ट पे है, पैसा आपको अलॉट हुआ, आपने उसका मिस अप्रोप्रिएशन कर दिया, यानी English में कहते हैं एम्बेजलमेंट। स्पेलिंग बहुत प्यारी है, E M B E double Z L E और M E N T, embezzlement. Clear friends? An allowance made to a wife by her husband when they are legally separated. अगर हस्बैंड वाइफ लीगली सेपरेट होते हैं तो कोर्ट क्या करता है, बीबी के पक्ष में कुछ एक राशि होती है उसको बांध देता है कि भाई इतना भत्ता है वो हस्बैंड को देना ही देना है। तो उस भत्ते को क्या कहते हैं, उसको कहते हैं निर्वाह भत्ता, और English में कहा जाता है alimony, A L I M O N Y, alimony. यानी जब इस, स्पेशली जब डिवोर्स होता है, डिवोर्स के रेफरेंस में, डिवोर्स के रीज़न में वाइफ को मिलने वाला एक अलाउंस होता है। Clear friends? आगे है an animal which lives by preying on other animals. एक ऐसा एनिमल जो दूसरे एनिमल्स पे प्रे करके, यानी दूसरे एनिमल पे प्रे करके, उनको शिकार करके दूसरे एनिमल पे जो रहने वाला एनिमल होता है उसको हम नाम देते हैं predator, P R E D A T O R, predator. और आगे बढ़ते हैं, an apartment building in which each apartment is owned separately by the people living in it but also containing shared area.
एक ऐसा अपार्टमेंट बिल्डिंग जिसमें बहुत सारे अपार्टमेंट्स होते हैं, वो सेपरेटली होते हैं, लेकिन उनमें एक कॉमन एरिया होता है, तो उसको कहते हैं हम सह स्वामित्व। Hindi में सह स्वामित्व कहा जाता है और English में उसके लिए एक वर्ड आता है condominium, C O N D O M I N I U M, condominium. An area of land that is controlled by a ruler, एक ऐसा लैंड का एरिया जो रूलर के द्वारा कंट्रोल्ड होता है, यानी एक शासक का जो क्षेत्र होता है, इलाका होता है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं डोमिनियन, डोमिनियन, यानी वो एरिया ऑफ लैंड जिसको एक रूलर कंट्रोल करता है, dominion, D O M I N I O N, dominion. Clear friends, आगे बढ़ जाते हैं। एन असेंबली ऑफ वर्शिपर्स, जो वर्शिपर्स होते हैं, पूजा करने वाले लोग होते हैं, उनकी असेंबली को कहते हैं हम congregation, C O N G R E G A T I O N, congregation. और Hindi में कहते हैं धर्म सभा। An emolument over and above fixed income और सैलरी, जो फिक्स्ड इनकम होती है या सैलरी होती है, उसके ऊपर जो इमोल्यूमेंट होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? परक्यूजिट, यानी भत्ता। P E R Q U I S I T E, perquisite. Perquisite क्या होता है फ्रेंड्स? भत्ता होता है। और आगे बढ़ जाते हैं। An establish principle of practical wisdom, जो प्रैक्टिकल विजडम होती है उसका जो एक एस्टेब्लिश्ड प्रिंसिपल होता है उसको क्या कहते हैं हम? मैक्सिम, यानी कोई मैक्सिम, मैक्सिम क्या है? कोई एक जो एस्टेब्लिश्ड प्रिंसिपल है उसको हम मैक्सिम कहते हैं। Excessively morbid desire to steal, जब आपके अंदर मॉर्बिड डिज़ायर होती है, बहुत अधिक आप चोरी करने की सनक होती है आपके अंदर, तो उस सनक को कह कहते हैं हम मैनिया। और कैसी मैनिया? चोरी करने की, तो कैसा मैनिया हो गया? Kleptomania, K L E P T O M A N I A, kleptomania, चोरी करने की सनक। An expression of mild disapproval, जब आप हल्का डिसअप्रूवल देते हैं किसी काम को तो उसके लिए एक वर्ड आता है reproof, R E P R double O F. Reproof क्या है? एक माइल्ड डिसअप्रूवल का एक्सप्रेशन है।
An extract from a book of writing, जो राइटिंग की बुक है उससे एक जो आप एक्सट्रैक्ट उठा लेते हैं, उस एक्सट्रैक्ट का नाम होता है excerpt, E X C E R P T, excerpt. Excerpt क्या होता है? Extract from a book of writing होता है। An object or portion serving as a sample, क्या है? एक ऑब्जेक्ट या एक पोर्शन जो सैंपल की तरह यूज़ होता है, उसको हम क्या नाम देते हैं? स्पेसिमेन। स्पेलिंग देखें, बड़ी प्यारी सी है, एस पी ई सी आई। अब ये बताइए मुझे, स्पेसिमेन में S P E C I M A N या एम ई एन कौन सा वाला सही है? क्लियर? कंफ्यूजन आपको यहाँ हो सकता है। स्पेसिमेन में ये नीचे वाला होता है, S P E C I M E N इसकी स्पेलिंग होती है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। एन ऑब्वियसली ट्रू और हैकनीड स्टेटमेंट, कैसा स्टेटमेंट जो ट्रू है और हैकनीड है और घिसा पिटा है, ऐसे स्टेटमेंट को हम कहते हैं truism, T R U I S M, truism. और फ्रेंड्स आगे बढ़ जाते हैं। An underhand device resorted to in order to justify misconduct. एक अंडरहैंड डिवाइस किसके लिए? मिसकंडक्ट के लिए, यानी जिसको हम कहते हैं चाल या तिकड़म। और चाल तिकड़म के लिए हम एक वर्ड यूज़ करते हैं और वो होता है manoeuvre, M A N O E U V R E, manoeuvre. ध्यान स्पेलिंग का रखें, बहुत प्यारी सी है, M A N O E U V R E. इस तरह दो हिस्सों में इसको तोड़ लें। An unexpected piece of good fortune, unexpected piece किसका? गुड फॉर्च्यून का, यानी जब आपको अचानक ही कोई आपको लाभ हो जाता है, बहुत ज़्यादा लाभ हो जाता है, अनएक्सपेक्टेड लाभ हो जाता है आपको, तो कहते हैं भाई लॉटरी निकल गई मेरी। उस लॉटरी निकलने को हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं windfall, W I N D F A double L, windfall. Clear friends? और आगे है animal that can live on land and in water. जो एनिमल लैंड पे भी रह सकते हैं और वाटर में भी रह सकते हैं, उनका हम नाम देते हैं, क्या कहते हैं उनको? Amphibians, A M P H I B I A N S, amphibians. Amphibians वो एनिमल होते हैं जो लैंड और वाटर दोनों जगह रह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, animals that feed on plants, ऐसे एनिमल्स जो प्लांट्स पर फीड करते हैं, यानी प्लांट्स को खाने वाले एनिमल, डेफिनेटली वो शाकाहारी होते हैं। और शाकाहारी के लिए हम क्या वर्ड यूज़ करते हैं?
यानी हर्ब खाते हैं तो herbivorous, V O R O U S. Herbi का मतलब हर्ब्स और वोरस का मतलब होता है डिवोर, खा जाना। क्लियर? तो हर्ब्स खाने वाला हर्बीवोरस। क्लियर फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, animal that live in a particular region, एक पर्टिकुलर रीजन में रहने वाले, जस्ट ए मिनट ऊपर रह गया, एनिमल दैट ईट फ्लैश, वो एनिमल्स जो फ्लैश खाते हैं, जो मांस को खाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं friends carnivorous, C A R N I V O R O U S, carnivorous. और animals that live in a particular region, एक पर्टिकुलर क्षेत्र में रहने वाले जो एनिमल्स होते हैं उनको क्या कहते हैं? तो दो वर्ड होते हैं फ्रेंड्स, एक तो होता है किसी जगह का फ्लोरा और एक होता है फ्यूना। तो एफ ए यू एन ए, इसी के साथ दूसरा वर्ड भी याद करा दूं मैं आपको, F L O R A, flora. Flora fauna में कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं। एक तो होता है किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में रहने वाले एनिमल्स और पर्टिकुलर क्षेत्र में पाई जाने वाली वनस्पति यानी पेड़ पौधे। तो पेड़ पौधों पे क्या लगते हैं? फ्लावर्स लगते हैं। तो यानी फ्लोरा जहाँ है, फ्लोरा क्या है? फ्लोरा है एक पर्टिकुलर क्षेत्र में रहने वाले फ्लावर्स यानी पेड़ पौधे। तो एक पर्टिकुलर क्षेत्र का जो वेजिटेशन होता है उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं फ्लोरा, और एक पर्टिकुलर क्षेत्र के जो एनिमल्स होते हैं उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम फ्यूना। क्लियर फ्रेंड्स, आप कभी भूलेंगे नहीं। चलिए, animals which live in water, पानी में रहने वाले एनिमल क्या कहलाते हैं? Aquatic, A Q U A T I C, यानी जलीय जीव के लिए हम एक्वेटिक वर्ड यूज़ करते हैं। जो हर्ड्स में रहते हैं एनिमल्स, यानी जो समूह में रहते हैं, झुंड में रहते हैं, जैसे हाथी है झुंड में रहता है, हिरन है झुंड में रहती है, तो ग्रीगेरियस, उनके लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम G R E G A R I O U S. इस तरह तोड़ लीजिए वर्ड को, हमें हमेशा स्पेलिंग भी लर्न हो जाएगी, ग्रीगेरियस यानी झुंड में रहने वाले एनिमल्स। एनिमल्स विदाउट बैकबोन, जो लोग जूलॉजी पढ़ी है जिन्होंने या थोड़ी बहुत बायो पढ़ी है वो जानते होंगे कि एनिमल्स को दो कैटेगरीज में बांटते हैं, एक तो जिनके बैकबोन होती है और जिनकी बैकबोन नहीं होती। चलिए दोनों वर्ड में लिख देता हूँ। एक होते हैं vertebrates, V R T E verti और brates B R A T E S, और दूसरे होते हैं इनवर्टिब्रेट्स, इन लग गया और ऊपर वाली स्पेलिंग आ गई। तो वर्टिब्रेट्स कौन से होते हैं? जिनके बैकबोन होती है, और जिनमें बैकबोन नहीं होती वो एनिमल्स कहलाते हैं इनवर्टिब्रेट्स। स्पेलिंग में देखें वी ई आर टी आई नहीं है, टी ई है, इनवर्टिब्रेट्स।
Anyone written in a letter after it is signed, जब लेटर को साइन कर दिया, कंप्लीट कर दिया, या चेक को साइन कर दिया, कंप्लीट कर दिया, उसके बाद अगर उस पर कुछ लिखते हैं तो वो लेटर कहलाता है, क्या कहलाता है? Post script, P O S T S C R I P T, post script. आगे बढ़ते हैं, art of writing for newspaper and magazines, यानी राइटिंग की कला किसके, न्यूज़पेपर और मैगजीन्स के लिए, वो कहलाती है journalism, J O U R N A L I S M, journalism, J O U R N A L I S M, journalism. जब न्यूज़पेपर और मैगजीन के लिए आप लिखते हैं, और जो लिखने वाला होता है वो जर्नलिस्ट कहलाता है ऑब्वियसली। बी द एम्बॉडीमेंट और परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ, जब आप क्या होते हैं, किसी का एम्बॉडीमेंट होते हैं या परफेक्ट एग्जाम्पल होते हैं, तब आप क्या कर रहे होते हैं, परसोनीफाई कर रहे होते हैं, परसोनीफाई। क्लियर? परफेक्ट एग्जाम्पल क्या कहलाता है, परसोनीफाई। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, बिलीव और opinion contrary to which is generally accepted. एक ऐसी ओपिनियन जो क्या होती है, जो जनरली एक्सेप्टेड की जाती है लेकिन उसकी कॉन्ट्रेरी होती है। क्या कोई बिलीफ या कोई ओपिनियन उसका क्या करते हैं, जब उसके कॉन्ट्रेरी होती है लेकिन वो एक्सेप्टेड होती है, तो उस, उसको हम नाम देते हैं हियर से, H E R E S Y. Clear? और आगे बढ़ जाते हैं, believe that God is in the in everything and that everything is God. जब आप ये विश्वास करते हैं कि हर चीज़ में क्या है, ईश्वर है, हर जगह क्या है फ्रेंड्स, ईश्वर है, और हर वस्तु में ईश्वर है, गॉड हर जगह है, तो ऐसा विश्वास कहलाता है आपका। यानी प्रकृति में जब आप ईश्वर को देखते हैं, हर चीज़ में ईश्वर को देखते हैं, तब आप कहलाते हैं पैंथेइस्ट। और ऐसा जो विश्वास है वो कहलाता है pantheism, P A N T H E I S M, pantheism. तो जो विलियम शेक्सपियर थे, वो सॉरी वर्ड्सवर्थ थे, वो क्या थे, वो पैंथेइस्ट थे, वो ईश्वर जो प्रकृति में ईश्वर का वास समझते थे। Belonging to all parts of the world, world के सभी पार्ट से बिलोंग करना, यानी ऐसी चीज़ जो सब सब जगह पे पाई जाए, उसको हम क्या कहते हैं, cosmopolitan, P O L I T A N, C O S M O P O L I T N, cosmopolitan, यानी सर्वव्यापी आप कह दीजिए। क्लियर?
Believe that war and violence are unjustified, इस ये विश्वास की जो वॉर है और वायलेंस है वो अनजस्टिफाई होती है। तो क्या वर्ड है इसके लिए friends? Pacifism, P A C I F I S M, pacifism. और मुझे लगता है ये One Word Substitution हमारा रिपीट हो गया, पिछले किसी लेक्चर में आया था। Body of a human being और एनिमल एम्बाम्ड फॉर बैरियल, यानी जो बॉडी है ह्यूमन बीइंग की या किसी एनिमल की जिस पे कोई लेप लगा दिया जाता है दफनाने के, दफनाने के लिए, उसको रखने के लिए, तो वो बॉडी क्या कहलाती है? वो कहलाती है ऑब्वियसली लेप लगी हुई बॉडी को हम क्या कहते हैं? ममी कहते हैं, M U double M Y, mummy. और call upon God और any other power for help और प्रोटेक्शन, ईश्वर को प्रार्थना या किसी दूसरी सत्ता की प्रार्थना प्रोटेक्शन के लिए, हेल्प के लिए, उसको कहते हैं हम आह्वान करना, और English में कहते हैं invocation, I N V O C A T I O N, invocation क्या है? ईश्वर का आह्वान। आगे friends, capable of being understood in either of two और more possible senses and thus not definite, यानी जब आप किसी बात को कहते हैं तो उसके दो सेंस निकलते हैं, कोई एक डेफिनेट सेंस नहीं निकलता। तो ऐसी जो बात है वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है ambiguous, ambiguous, A M B I G U O U S, ambiguous क्या होता है? द्विअर्थी होती है। Clear? Chanting of magic spell, magic spell को चैंट करना क्या कहलाता है? यानी जादू। Incantation, I N C A N T A T I O N, incantation. Clear friends? और आगे बढ़ते हैं, chief of a group of workman, जो मुखिया होता है, जो वर्कमैन होते हैं उनके ग्रुप का मुखिया होता है, उसको क्या कहते हैं हम? फॉरमैन एक वर्ड आता है, F O R E M A N, foreman. जो फैक्ट्रीज होती हैं वहाँ एक पोस्ट होती है फॉरमैन की। Clues available at the scene, जो सीन, सॉरी, जो सीन में क्लूज अवेलेबल होते हैं उन क्लूज को क्या कहते हैं? जो सीन होता है, सीन के समय जो क्लू दिया जाता है ऑडियंस को, ऑडियंस को क्या फ्रेंड्स, जो एक्टर होता है उसको क्लू क्या दिया जाता है, जो भी क्लू दिया जाता है उसके लिए वर्ड आता है एक circumstantial, C I R C U M S T A N T I A L, circumstantial. Code of diplomatic equity is etiquettes and precedents. जो डिप्लोमेटिक एटिकेट्स होते हैं उनके कोड को क्या कहते हैं? उसका कोड कहलाता है friends protocol, P R O T O C O L, protocol. Commencement of adjacent words with the same letter. जब आप क्या करते हैं, कमेंसमेंट करते हैं एडजेसेंट वर्ड्स का जब सेम लेटर से होता है, यानी जब एक ही लेटर से शब्दों की शुरुआत होती है तो उसको ऑब्वियसली हम क्या कहते हैं, अनुप्रास कहते हैं, और English में हम कहते हैं alliteration, T E R A T I O N. अब स्पेलिंग देख के बताइए ज़रा, ए डबल ई है, ए डबल एल है या ए एल आई है? ये स्पेलिंग जो मैंने लिखी है सही है, A double L I alliteration यानी अनुप्रास। Conferred as an honour, honour जब सम्मान के स्वरूप जब आपको कुछ कोई चीज़ दी जाती है, चाहे वो डिग्री हो या कोई भत्ता हो, तो क्या कहते हैं उसको? Honorary, H O N O R A R Y, honorary. Clear friends? और आगे बढ़ते हैं, constant efforts to achieve something. जब आप लगातार किसी चीज़ को प्राप्त करने के लिए एफर्ट्स करते हैं तब क्या करते हैं आप? उन एफर्ट्स को कहते हैं perseverance, P E R S E V E R A N C, यानी आपका जो सतत प्रयास है वो क्या कहलाता है? परसीवियरेंस। और अब जॉब पाने के लिए सतत प्रयास आपको करना है। एडवर्टाइजमेंट भी अनाउंस हो गया है, जल्दी ही आपको स्ट्रेटजी लेक्चर्स भी आपको इस नए एडवर्टाइजमेंट के अकॉर्डिंग मिल जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। Continuing fight between parties, families, clans etcetera. लगातार कई बार फैमिलीज़ में क्या चलता रहता है, एक फाइट चलती रहती है फैमिलीज़ में, क्लैंस में या पार्टीज़ में, उसको हम क्या टर्म देते हैं? वो होता है feud, F E U D, feud. क्या है फ्यूड? यानी जो आपका कंटिन्यूस फाइट होती है फैमिलीज़ के बीच, उसको हम कहते हैं। Deep in thought, deep in thought क्या कहलाता है? विचार में पूर्ण, यानी pensive, P E N S I V E, pensive. और आगे बढ़ते हैं, deriving pleasure from inflicting pain on others.
जब किसी दूसरे के दर्द में आपको मज़ा आता है तब उस प्लेजर को, उस मज़े को क्या कहते हैं? दूसरे को दुखी देख के आपको मज़ा आना, उसको कहते हैं हम sadism, S A D I S M, S A D I S M, sadism. Clear? और उस मज़ा लेने वाले व्यक्ति को कहते हैं हम सैडिस्ट। तो फ्रेंड्स आई होप ये जो 50 वर्ड्स हैं ये आपको बहुत सारे लर्न हुए होंगे नए, बहुत सारे आपको लर्न भी होंगे, प्रैक्टिस आप साथ साथ कर रहे होंगे। कमेंट ज़रूर करें कि कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं। क्लियर? तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और आगे One Word substitution को डिस्कस करते हुए। And now thanks for watching this video.